सो हेलो गाइस, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Technicaldubey की इस नए वीडियो में। सो गाइस फाइनली आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने मोबाइल के अनवांटेड notification को किस तरह से बंद कर सकते हो। यानी कि गाइस अगर आप एक एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ करते हो तो जैसे ही आप अपने अपने फ़ोन का आप इंटरनेट स्टार्ट करते हो तो आप देखते होंगे कि आपके फ़ोन के ऊपर जो notification का पैनल होता है वहाँ पर आपको बहुत सारे notification देखने को मिलते हैं अलग अलग वेबसाइट के, जो कि आप चाहते हो कि इस तरह के notification आपके फ़ोन में ना आए, या फिर बहुत ज़्यादा ही notification आता है जिससे आप काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाते हो notification को देखते देखते। ऐसे में क्या होता है कि कभी-कभी इस तरह का अगर ज़्यादातर notification हमारे फ़ोन में आते हैं, ज़्यादा notification हमारे फ़ोन में एक साथ आते हैं, तो हमारे फ़ोन का हैंग होने का भी डर रहता है। तो यहाँ पर अगर आप भी चाहते हो कि आप अपने फ़ोन के अनवांटेड notification को बंद कर सको तो आज की ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो आज की इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस इस तरह के notification को बंद करने के लिए बहुत सारे सेटिंग्स हैं, बहुत सारे ट्रिक्स हैं जिससे आप इस तरह का notification को बंद करते बंद कर सकते हो, जो कि आप चाहते हो आपके फ़ोन में इस तरह का notification ना आए। तो सबसे पहला जो मेथड है वो है कि जैसे ही आपके फ़ोन में ऊपर notification आए जिस भी एप्लीकेशन का या फिर कुछ भी notification चाहे जहाँ से आपके फ़ोन में आए, अगर आप उस notification को बंद करना चाहते हो तो वहाँ पर सिंपल आपको लॉन्ग प्रेस करना है। जो notification आपके ऊपर फ़ोन में आया है, लॉन्ग प्रेस करने के बाद वहाँ पर आपको ब्लॉक करने का ऑप्शन आएगा। तो सिंपल आप अगर वहाँ पर ब्लॉक कर देते हो तो वैसा notification आपके फ़ोन में दोबारा कभी भी नहीं आएगा। लेकिन इससे प्रॉब्लम क्या होगा कि अगर आपने मान लीजिए जिस ऐप का notification आपने बंद किया, जैसे कि क्रोम ब्राउज़र से आपको notification आया एक, तो आपने लॉन्ग प्रेस करके बंद कर दिया notification को, तो इससे क्या होगा कि आपके क्रोम ब्राउज़र से कोई भी notification इसके बाद आपके फ़ोन में नहीं आएगा। यानी कि कोई भी आपका अगर कोई इंपॉर्टेंट notification भी होगा वो भी क्रोम ब्राउज़र से आपके फ़ोन में नहीं आएगा अगर आप इस तरह से ब्लॉक कर देते हो। अगर आप चाहते हो कि बस कुछ चुनिंदा notification आप ब्लॉक करो तो आप किसी दूसरे सेटिंग को यूज़ करते हो यूज़ कर सकते हो, जो मैं अभी आपको बताऊंगा। अब गाइस यहाँ पर दूसरा मेथड क्या है कि आपको सिंपल वो एप्लीकेशन को सबसे पहले ढूंढ लेना जिस एप्लीकेशन के आपके पास notification आ रहा है। जैसे मान लीजिए यूट्यूब का notification आपके पास आ रहा है, बहुत सारे, मान लीजिए आपका यूट्यूब चैनल है तो जितने सारे लोग सब्सक्राइब करते हैं या फिर कमेंट करते हैं यूट्यूब पर, तो उसका notification आपको ऊपर देखने को मिल जाता है। तो अगर आप चाहते हो कि सिर्फ आप कमेंट्स वाले notification को ही बंद करो और वीडियोज़ का notification या फिर जो भी यूट्यूब की तरफ से notification आता है वो आता रहे, तो इसके लिए आपको सिंपल करने क्या है क्या है यूट्यूब के एप्लीकेशन में सिंपल आपको लॉन्ग प्रेस करना है। उसके बाद ऐप इन्फो का आपको ऑप्शन मिलेगा, तो सिंपल आपको ऐप इन्फो में जाना है यूट्यूब के एप्लीकेशन का। तो उसी में नीचे अगर आप देखोगे तो एक ऑप्शन यहाँ पर आपको notification का देखने को मिल जाएगा। तो इसमें सबसे ऊपर ही आपको बंद करने का एक ऑप्शन होगा, ऑफ करने का। तो अगर आप यहाँ से ऑफ कर देते हो तो आपको यूट्यूब की तरफ से कोई भी notification देखने को नहीं मिलेगा। नहीं, जब थोड़ा नीचे आओगे तो यहाँ पर आपको सारे ऑप्शन दे दिए जाएंगे कि आप किन किन notification को चाहते हो या फिर किस किस notification को आप बंद करना चाहते हो। यहाँ पर आप देखोगे अपलोड, डाउनलोड या फिर कुछ भी इस तरह के बहुत सारे notification आपको देखने को मिलेंगे जो इस एप्लीकेशन के द्वारा भेजे जाते हैं। तो अगर आप चाहते हो कि अपलो-, वीडियो अपलोड करते समय जो notification आता है आप उसे बंद करना चाहते हो तो सिंपल आपको अपलोड वाले पर क्लिक कर कर उसको ऑफ कर देना। उसके बाद अपलोड जो भी आप वीडियो लगाओगे यूट्यूब पर उसका notification आपको देखने को नहीं मिलेगा। इस तरह से सब्सक्राइब का भी होगा, उसके बाद वीडियो notification का भी होगा। तो जो जो आपको लगे कि इस तरह का notification आपको नहीं चाहिए यूट्यूब के ऐप की तरफ से, तो आप यहाँ से इसे बंद कर सकते हो।
और पर्टिकुलर आपका वो नोटिफिकेशन बंद हो जाएगा जो आपके लिए अनवांटेड होगा। तो गाइस आप बात करते हैं तीसरे मेथड की। तीसरे मेथड में आप क्या कर सकते हो कि अगर आपके फ़ोन में किसी वेबसाइट से नोटिफिकेशन आता है तो आप इस ट्रिक से उस वेबसाइट के नोटिफिकेशन को बंद कर सकते हो। तो इसके लिए सिंपल आपको करना क्या है, आपने उस वेबसाइट को जिस ब्राउज़र में ओपन किया है उस ब्राउज़र को सिंपल आपको ओपन करना है। यानी कि ये आप कह सकते हो कि आप जो ब्राउज़र अपने फ़ोन में ज़्यादातर यूज करते हो सिंपल आपको उस ब्राउज़र को ओपन करना है। जैसे कि मान लीजिए क्रोम ब्राउज़र, तो जैसे आप क्रोम ब्राउज़र को ओपन करते हो ऊपर की तरह होगा थ्री डॉट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो सिंपल आपको थ्री डॉट पर जाना है। उसके बाद नीचे अगर आप आओगे तो यहाँ पर आपको एक नोटि-, नोटिफिकेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अब आपको सिंपल नोटिफिकेशन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको सारे नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएंगे जो कि क्रोम ब्राउज़र आपको भेज रहा होगा। क्रोम का जो डाउनलोड का नोटिफिकेशन है उसको भी आप बंद कर सकते हो। नहीं जब थोड़ा नीचे आओगे तो आपको सारे वो वेबसाइट देखने को मिल जाएंगे जो वेबसाइट आपके फ़ोन पर नोटिफिकेशन को भेजते हैं। तो सिंपल आप वहाँ से बंद कर सकते हो, उस सभी वेबसाइट को आप रिमूव कर दीजिए जिस वेबसाइट का नोटिफिकेशन आप नहीं चाहते हो वो आप अपने ब्राउज़र की इस तरह से नोटिफिकेशन के सेटिंग में जाकर आप वहाँ से डिसेबल कर सकते हो, उस, उस वेबसाइट के नोटिफिकेशन को आप बंद कर सकते हो। अगर आप ऐसा बंद कर दोगे तो उस वेबसाइट का नोटिफिकेशन आपके फ़ोन के ऊपर कभी भी नहीं आने वाला है। उसके बाद गाइस एक चीज़ आपको ध्यान देना है कि आप जब भी किसी वेबसाइट पर जाओ, यहाँ पर आप देखते होगे क्रोम ब्राउज़र का अगर आप किसी भी वेबसाइट पर जाते हो तो वहाँ पर आपको जैसे ही आप वेबसाइट को ओपन करते हो नोटिफिकेशन का सबसे पहले आपसे एक वेरिफिकेशन मांगा जाता है। एक अलाउ करने का ऑप्शन रहेगा, एक डेनी करने का ऑप्शन रहेगा, जिस भी वेबसाइट, जिस भी नए वेबसाइट पर आप जाते हो। तो अगर यहाँ, यहाँ पर आप नोटिफिकेशन को अलाउ कर दोगे तो उस वेबसाइट का नोटिफिकेशन आपके फ़ोन में आने लगता है। तो इस चीज़ को आपको ध्यान देना है, जो भी वेबसाइट आप अपने फ़ोन में ब्राउज कर रहे हो तो वहाँ पर जैसे ही वो अलाउ और डेनी करने के लिए मांगे नोटिफिकेशन का पॉपअप, तो सिंपल आपको डेनी कर देना है, अलाउ आपको नहीं करना है। अगर आप अलाउ कर देते हो तभी वो वेबसाइट आपके फ़ोन पर नोटिफिकेशन भेजना स्टार्ट कर देती है। तो ये अगर आप ध्यान दोगे तो आगे से आपके पास इस तरह का नोटिफिकेशन नहीं आएगा जो नोटिफिकेशन आप चाहते हो कि आपके फ़ोन में ना आए। तो गाइस कुछ इस तरह के स्टेप्स को फॉलो कर कर आप अपने फ़ोन में अनवांटेड नोटिफिकेशन को बंद कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ कि आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर कर अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा। इस वीडियो का लाइक टारगेट है पचास लाइक का, तो हो सके तो पचास लाइक आप लोग कंप्लीट जरूर करवा दीजिएगा। और अगर आपने अभी तक मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाकर मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो। और अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया तो जो, तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। तो दोस्तों आपसे मिलते हैं किसी और नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।